जय श्री कृष्णा दोस्तों, BS Sharma family में आपका स्वागत है दोस्तों। और आज की वीडियो में हम मंगलवार के दिन किया जाने वाला बहुत ही अद्भुत उपाय और चमत्कारी उपाय आपको बताने वाले हैं। दोस्तों, इस उपाय को अगर आप कर लेते हैं तो यकीन मानिए सात दिनों के अंदर आपकी मनोकामना अवश्य ही पूरी होगी। दोस्तों, जीवन में कोई भी ऐसी मनोकामना है जो पूरी नहीं हो पा रही है, या आप बहुत लंबे समय से बीमार हैं, या धन की बरकत नहीं हो रही, माता लक्ष्मी का आपके घर में आगमन नहीं हो रहा,
अगर आपको संतान की प्राप्ति नहीं हो पा रही है, यानी संतान प्राप्ति में रुकावटें चल रही हैं, तो इस उपाय को जरूर करें।
यानी किसी भी तरह की आपकी कोई परेशानी चल रही है, कोई विशेष मनोकामना है, तो इस उपाय को आप अवश्य करें। दोस्तों, इस उपाय को आप सुबह से लेकर रात तक कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। बस कुछ बातों का आपको ध्यान रखना है कि जब आप इस उपाय को कर रहे हैं, हो सके तो स्नान करके ही करें और अपने सिर पर एक लाल कपड़ा अवश्य लें। अगर लेडीज है तो लाल चुन्नी रख सकती है, अगर जेंट्स है तो कोई लाल रुमाल आपको अपने सिर पर बांध लेना है। और इस उपाय को करने के लिए आपको मात्र एक दीपक लेना है। आप आटे का दीपक भी बना सकते हैं, मिट्टी का दीपक भी ले सकते हैं। और साथ में आपको लेने हैं दो लौंग के जोड़े, दो फूलदार लौंग के जोड़े लेने हैं। और आपको सवा मीटर या फिर एक मीटर आपको लंबा लाल धागा लेना है। आप कोई सा भी लाल धागा ले सकते हैं, आप कलावा भी ले सकते हैं, नहीं तो कोई भी रेशमी सूती जो आपको पूजा की दुकान में आसानी से मिल जाएगा। आपको सवा मीटर या एक मीटर लंबा धागा ले लेना है और इन दोनों वस्तु को लेकर आपको हनुमान जी के मंदिर में जाना है। दोस्तों, अगर आपके घर में हनुमान जी की मतलब अगर तस्वीर है तो आप अपने घर में भी कर सकते हैं, लेकिन बहुत ही अच्छा होगा अगर आप मतलब हनुमान जी के मंदिर में जाकर इस उपाय को करें। दोस्तों, जहाँ पर हनुमान जी पर चोला चढ़ाया जाता है, आपको वहाँ पर मतलब हनुमान जी के सामने इस उपाय को करना है। और आपको इस दिन देखिए गुड़ चने का भोग हनुमान जी को अवश्य लगाना है। दोस्तों, आपको हनुमान जी के सामने इस उपाय को करना है। आपको सबसे पहले तो दीपक प्रज्वलित कर लेना है। दीपक के नीचे आप कोई भी लाल कपड़ा या फिर कोई प्लेट रख लें और जो भी आपके जीवन की जो परेशानियां चल रही हैं, आपको दो फूलदार लौंग अपने हाथ में लेने हैं या कोई विशेष मनोकामना है उसको बोलकर आपको उस दीपक में वो फूलदार लौंग डाल देने हैं और उस दीपक को प्रज्वलित करना है। और आपको लाल धागा लेना है। लाल धागे पर आपको सात गांठ लगानी है और प्रत्येक गांठ पर यानी हर एक गांठ पर आपको हनुमान चालीसा का पाठ करना है।
दोस्तों, आपको सात गांठ लगानी है और सात बार ही हनुमान चालीसा का पाठ करना है। पाठ करने के बाद उस दीपक से ही हनुमान जी की आरती करनी है और हनुमान जी का जो गदा होता है, गदा का जो सिंदूर है, आपको उन सातों गांठों पे लगा देना है। और थोड़ा सा सिंदूर हनुमान जी के चरणों का आपको अपने मस्तक पर, अपने कंठ पे लगा लेना है। और जिस भी व्यक्ति का, मतलब जो भी व्यक्ति इस उपाय को कर रहा है या आप दूसरे के लिए कर रहे हैं, तो उसके, उसका नाम और गोत्र का उच्चारण अवश्य करें। और इस धागे को आप चाहें तो अपने हाथ में बांध सकते हैं। इस उपाय को देखिए, पुरुष कर रहा है तो अपने सीधे हाथ में उस धागे को बांध लें या आप अपने गले में भी धारण कर सकते हैं। ऐसे ही अगर स्त्री कर रही है, लेडीज कर रही है, तो अपने बाएं हाथ यानी लेफ्ट हैंड में उस धागे को बांध लें या फिर आप अपने गले में उसको धारण कर लें उस धागे को। दोस्तों, इस धागे को जब तक आपको अपने हाथ में या गले में धारण करके रखना है, जब तक कि आपकी वो परेशानी दूर ना हो जाए या आपकी इच्छा है जो पूरी ना हो जाए, तब तक इसको आपको बांध के ही रखना है। और यकीन मानिए, सात दिनों के अंदर आपकी वो इच्छा अवश्य ही पूरी होगी। पूरे विश्वास के साथ आपको इस उपाय को करना है। दूसरा उपाय है दोस्तों, इस उपाय को आपको देखिए सायकाल के समय या फिर जब सूर्यास्त हो जाता है छः बजे के बाद आप कभी भी इस उपाय को कर सकते हैं। दोस्तों, इसके लिए आपको एक दीपक तैयार करना है, मिट्टी का दीपक ले लें और साथ में आपको थोड़े से चुटकी भर काले तिल लेने हैं। उन चुटकी भर काले तिलों को आपको अपने हाथ में रखना है और थोड़ा सा आपको गुड़ लेना है। इन सभी वस्तु को लेकर आपके घर के पास जो भी पीपल है, पीपल वृक्ष के नीचे आपको जाना है। वहां पर आपको अपने ऊपर से सात बार उन काले तिलों को उसार लेना है। जो भी अपनी परेशानी है उसको बोलने के बाद उन काले तिलों को पीपल की जड़ के मतलब जड़ में छोड़ देना है और उस गुड़ को भी आपको वहां पर रख देना है और इस दीपक को आपको प्रज्वलित करके आना है। दोस्तों, इस उपाय को आपको देखो चुपचाप तरीके से करना है। रास्ते में जाते समय और आते समय आपको किसी से भी बात नहीं करनी है। आपके जीवन में जितने भी ग्रह दोष हैं, जितनी भी परेशानियां चल रही हैं, इस उपाय को करने से निश्चित ही दूर होंगी। दोस्तों, अगर आपके घर के आसपास पीपल का वृक्ष नहीं है तो आप इस उपाय को भी हनुमान जी के सामने कर सकते हैं। दोस्तों, ये दोनों उपाय बहुत ही सरल है और बहुत ही अचूक है, आप इनको जरूर करें। जीवन में जो भी आपकी दिक्कतें चल रही हैं, परेशानियां चल रही हैं, आपको समझ नहीं आ रहा कि अब हम क्या करें, मतलब कई बार ऐसा होता है कि हमें बहुत ज़्यादा परेशानी होती है, बहुत ज़्यादा मानसिक टेंशन होती है जो हम किसी के साथ शेयर भी नहीं कर पाते, तो आप इस उपाय को ज़रूर करें। हनुमान जी की कृपा से आपकी सभी परेशानियां, सभी संकट हर लेंगे संकट मोचन हनुमान जी। दोस्तों, उपाय को करें, लाभ प्राप्त करें। आप सभी को जय श्री कृष्ण।